Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चार स्टॉक के ऊपर जहां पे कि एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। तो चलिए एक एक करके हम लोग सभी स्टॉक्स के ऊपर डिस्कशन करते हैं और फिर इम्पोर्टेंट लेवल को भी हम लोग देखेंगे। तो वीडियो को आराम से लास्ट तक जरूर देखिएगा जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स क्लियर हो जाए। और इन केस अगर अभी तक आप लोग टेलीग्राम या फिर ट्विटर हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे हम लोग रेगुलर बेसिस पे इंपॉर्टेंट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं। जिस किसी भी चार्ट में एक अच्छा तेजी देखने को मिलता है, जहाँ पे भी जिस किसी भी सेक्टर में एक अच्छा तेजी देखने को मिलता है, कहीं पे अगर इंपॉर्टेंट चार्ट पैटर्न ब्रेकआउट हो रहा है, कोई इंपॉर्टेंट जोन रीटेस्ट हो रहा है, या फिर आने वाले समय में ब्रेकआउट हो सकता है, कोई अच्छा तेजी हो सकता है, उन सभी चार्ट्स को हम लोग रेगुलर बेसिस पे पोस्ट करते रहते हैं। इसके साथ ही डेली जो है आपको ब्रेकआउट स्टॉक हो गया, कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर हो गए, वो भी हम लोग रेगुलर बेसिस पे पोस्ट करते रहते हैं, जिससे कि आपको एक आइडिया मिलता रहेगा, एक गाइडेंस मिलता रहेगा जो कौन-कौन से स्टॉक को टारगेट करना है। सारा डिटेल जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इनकेस अगर फिर भी आप खुद से ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस और टारगेट होने वाला है। सारा डिटेल जो है आपका TELEGRAM GROUP पे अवेलेबल है और TELEGRAM GROUP का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं स्टॉक के ऊपर। सबसे पहला स्टॉक है TATA CHEMICALS। TATA CHEMICALS के शेयर में साढ़े तीन परसेंट का एक अच्छा उछाल देखने को मिला और स्टॉक प्रीवियस फाइव TRADING session में सवा छह परसेंट के तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे तो इस स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है। स्टॉक ने ट्रेंड लाइन को भी ब्रेकआउट कर दिया है। यहाँ पे लगातार अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है इस ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड कर रहा था, जो कि अब स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट कर दिया है और स्टॉक जो है आपको प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर भी ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा क्लोजिंग यहाँ पे भी देखने को मिल चुका है। मंथली बेसिस पे अगर बात करेंगे तो मंथली बेसिस पे प्रीवियस मंथ में स्टॉक में एक अच्छा लोअर वीक रिजेक्शन देखने को मिला और एक हम लोगों को पिन बार कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। और जो स्टॉक ने अपना मदर कैंडल बनाया था मार्च 2024 में, स्टॉक अभी भी उसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, बट ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट कर चुका है। तो इस स्टॉक में जो है हम लोगों को एक अच्छा तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। अगर हम लोग ऊपर की साइड में टारगेट की बात करें तो पहला जो टारगेट होगा वो आपका one one seven zero, one one eight zero का टारगेट होगा और दूसरा टारगेट जो है यहाँ पे हम लोगों को थर्टीन हंड्रेड तक का भी टारगेट देखने को मिल सकता है।
नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे, नेक्स्ट स्टॉक है ATUL AUTO. ATUL AUTO के शेयर में अगर देखेंगे तो स्टॉक में एक जोरदार तेजी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला। स्टॉक में एक तेजी हुआ, उसके बाद स्टॉक में यहाँ पे गिरावट हुआ, वापस से स्टॉक में एक अच्छा अपमूव देखने को मिला, बट अगेन यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आया। बट अभी जो है स्टॉक ने एक बहुत ही प्यारा बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन किया है, अपने प्रीवियस लो को यहाँ पे डिफेंड किया है, यानी कि स्टॉक में अब एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। इस स्टॉक के लिए जो इमीडिएट टारगेट होगा वो टारगेट होगा आपको 715 720 का जोन, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक का जो है इस पैटर्न का डबल बॉटम या फिर डब्ल्यू पैटर्न का नेकलाइन है और एक बार अगर ये ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर इस स्टॉक में जो है हम लोगों को 800 तक का भी जोरदार तेजी देखने को मिल सकता है। तो इस स्टॉक को जरूर अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। नीचे की साइड में एसएल जो है इस ट्रेंड लाइन के नीचे या फिर जो है आज के कैंडल के लो के नीचे हम लोग प्लेस करके रख सकते हैं। थर्ड स्टॉक की बात करेंगे, थर्ड स्टॉक है GNFC। फर्टिलाइजर के स्टॉक में नीचे के लेवल से एक अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है और इसी में से एक स्टॉक है GNFC। GNFC के ऊपर अगर बात करेंगे तो स्टॉक में एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट ऑलरेडी इससे पहले ही हम लोगों को देखने को मिल चुका था, बट स्टॉक में ज़्यादा मोमेंटम हुआ नहीं था। ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद स्टॉक ने एक इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन किया और अभी अगर यहाँ पे देखेंगे तो स्टॉक जो है अपने प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर क्लोज दे चुका है। तो इस स्टॉक में भी हम लोगों को एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। स्टॉक जो है 750 की तरफ मूव कर सकता है और इस लेवल के ऊपर अगर निकलता है तो फिर इस स्टॉक में हम लोगों को 800 तक का भी तेजी देखने को मिल सकता है। तो इस स्टॉक को भी अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और यहाँ पे एसएल की अगर बात करें तो ट्रेंड लाइन के नीचे अपने स्टॉप लॉस को प्लेस करके रख सकते हैं। ऊपर की साइड में 750, 800 तक का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लास्ट स्टॉक की बात करेंगे, लास्ट स्टॉक है SURYAROSNI। SURYAROSNI के शेयर में एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है क्योंकि यहाँ पे आपको ब्रेकआउट हो रहा है एक इंपॉर्टेंट चार्ट पैटर्न का और ये चार्ट पैटर्न है आपको कप एंड हैंडल पैटर्न। सबसे पहले अगर देखेंगे तो बिल्कुल नेकलाइन पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे स्टॉक ने बनाया एक कप और ये बन गया उसका हैंडल। अभी ब्रेकआउट अवेटेड है, ब्रेकआउट के बाद इस स्टॉक में जो है एक जोरदार तेजी देखने को मिल सकता है। यहाँ पे जो है ब्रेकआउट आपको सस्टेन करेगा आज के हाई के ऊपर, यानी कि 737 के लेवल के ऊपर अगर स्टॉक यहाँ पे सस्टेन करना स्टार्ट कर देता है तो फिर जो है हम लोगों को यहाँ पे एक जोरदार तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है, जो कि इस स्टॉक को लेके जा सकता है। आपका पहला टारगेट हो जाएगा 825, 830 का और एक बार इसके ऊपर निकलता है तो फिर 900 तक का भी लेवल देखने को मिल सकता है।
आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।